हेलो हेलो दोस्तों, जय माता दी। मैं रूबी आपके अपने यूट्यूब चैनल gaon ki Mansi में आप सभी का ढेर सारा स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे, एकदम मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। मैं भी आप लोगों की दुआओं से, आप सभी के प्यार आशीर्वाद से बहुत अच्छी हूँ दोस्तों। और ये पोहा बनाने की तैयारी चल रही है अभी हमारे घर। सुबह सुबह मॉर्निंग का टाइम हो रहा है और यहाँ पे चल रही है नाश्ते की तैयारी। तो नाश्ते में आज हमारे यहाँ बनेगा पोहा, वो भी मटर के साथ, जो कि मेरा बहुत बहुत ज़्यादा फेवरेट है। सर्दियों में मैं पोहा बनाना ज़्यादा पसंद करती हूँ और स्पेशली मटर के साथ। मूंगफली के दाने ना हो तो एक बार चल जाएगा, पर मटर ना हो तो मुझे बहुत बहुत कम अच्छा लगता है। तो मटर थी तो मैंने कहा चलो पहले मटर, सिर्फ मटर फ्राई कर लेते हैं। फिर इसके बाद अचानक से मन बना कि चलो पोहा ही बना लेते हैं। तो बस दो लोग खाने वाले हैं, मैं हूँ, सोना अभी बहुत कम खाता है, थोड़ा बहुत एक आध दो चम्मच खाएगा बस। तो मटर मैंने पूरी ले ली है क्योंकि सिर्फ मटर मैं फ्राई करने वाली थी, तो इसलिए पोहा मैंने एक मुट्ठी डाल दिया कि चलो पोहे की तरह ही बना के खा लेते हैं इसको। उसके लिए मैंने यहाँ पे लहसुन छील लिया था, हरी मिर्च ली है। पोहे को पहले से धो के रख दिया ताकि फूल जाए, नहीं तो फिर देखो कुछ लोग ना, मतलब सबको अपना अपना तरीका पसंद होता है, बनाने का तरीका अलग होता है, खाने का तरीका अलग होता है, खिलाने का तरीका अलग होता है। तो हमारे यहाँ तो ऐसे ही पसंद किया जाता है। कुछ लोगों के यहाँ एकदम ड्राई वाला पोहा बनता है, जैसे कि पोहे को जैसे मैंने धोया तो कुछ लोग बगैर धोए ऐसे ड्राई ड्राई सा बनाते हैं या धो के थोड़ा बहुत सुखवा लेते हैं तो उस टाइम बनाते हैं। हमारा तो बस तुरंत हमने फटाफट फ्रेश धोया और फ्रेश ही तुरंत बना लेते हैं, ऐसा ही पसंद किया जाता है। तो इसके लिए हमने धो के पहले से रख दिया है, थोड़ा बहुत फूल जाएगा फिर अच्छा लगेगा, एकदम सॉफ्ट रहता है खाने में। पर हाँ ड्राई रहता है, इसमें मैं कोई पानी वगैरह नहीं डालती। इसके तड़के में लहसुन डाला है, प्याज डाला है, जीरा, हरी मिर्च और टमाटर डाल दिया है। टमाटर जैसे ही हो गया उसमें मैंने नमक डाल दिया था ताकि जल्दी से टमाटर गल जाए। फिर उसके बाद हमने इसमें मटर डाल दिया। कुछ मटर मैंने बचा लिए हैं <clears throat> जो सब्ज़ी के लिए बना लेंगे। पहले तो मुझे लगा कि पूरा डाल देते हैं, लेकिन फिर आ, फूल के बाद जैसे पोहा धोने के बाद थोड़ा सा फूलता है ना, फिर मुझे पोहा भी ज़्यादा लगने लगा, तो मटर फिर हमने निकाल लिया है। और और मटर जब यहाँ पे हो जाए ना, फिर उसके बाद ही पोहा को डालना है। जब मटर सॉफ्ट हो जाए चेक कर लेना है थोड़ा सा, नहीं तो पोहे के साथ मटर को डाल देंगे तो फिर मटर नहीं सॉफ्ट होगा। या फिर एक तरीका इसका और है कि इस साइड में आप मटर को बॉयल होने के लिए रख दीजिए और इधर तड़का वगैरह लगा के बना लीजिए। तो ये हमारा पोहा गर्मा गर्म बन के तैयार हो गया है। आप लोग आइए और पोहे को टेस्ट करके बताइए कि कैसा बना है।
और बस उसके बाद यहाँ पे तैयारी चल रही थी ब्रश वगैरह करने की। तो ये पोहा हमने कल सुबह बनाए थे नाश्ते में। आज के नाश्ते का अभी सिर्फ वही सिंपल सा चाय रहेगी और बिस्किट, या फिर देखते हैं कि सूजी मैंने रखी है अभी, सूजी का हलवा बना लेंगे, ऐसा कुछ सोचा है। तो बाहर का सारा काम निपटा के अभी अभी आई हूँ और एक बार फिर से आप सभी को मेरा प्यार भरा गुड मॉर्निंग। यहाँ पे ब्रश वगैरह किए सारे काम निपटाने के बाद, क्योंकि सुबह छः बजे साढ़े छः बजे से उठने के बाद बाहर ही मुझे एक घंटे का टाइम लग जाता है। जैसे सानी किया, चारा दिया, उसके बाद झाड़ू गोबर वगैरह बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो <clears throat> करीब एक घंटे बाहर ही लग जाती है। लेकिन फिर भी घूम घूम के घर का काम भी देखती रहती हूँ, करती रहती हूँ, आती रहती जाती रहती हूँ, क्योंकि अभी भी सोता रहता है। तो उठने के बाद पहले मम्मा करके रोता है, उसको मम्मी दिखनी चाहिए उठने के बाद, तो उसको भी देखती रहती हूँ। और अगर जग गया बीच में तो उसके लिए भी कुछ खाने पीने का इंतज़ाम करने लगती हूँ। तो कुछ ऐसी हालत हो जाती है। और दो बड़ी परात कल टाँड़ से हमने निकाल के रखे थे, उसको धोया था, धो के फिर ऊपर चढ़ा दिया क्योंकि वो नीचे ही रखी रह गई थी, तो ऊपर उसको चढ़ा दिया। और यहाँ पे चाय बन गई है। और चाय के लिए आ, सोचा था कि सूजी का हलवा बनाएंगे, लेकिन कुछ नहीं बना पाई हूँ और मुझे आज लेट भी हो गया है, चाय पीने में ही लगभग साढ़े आठ नौ बज गए हैं। तो चाय और खाने का दोनों का इंतज़ाम मैं एक साथ करती रहूँगी। चाय लेके बैठी हूँ, चाय के साथ बस थोड़ा सा मैंने नमकीन ले लिया है और चाय और मटर लेके साथ में बैठी हूँ, क्योंकि मटर का वो भी मुझे साफ़ करना है। और जो मटर कल की रखी थी ना, थोड़ी सी वो और थोड़ी सी ये, दोनों को एक साथ फिर मैं सब्ज़ी बनाऊंगी। और इस बार मैंने भी मटर की एक बार भी तहरी नहीं बनाई है, तो अब हम मैं किसी दिन हमारे घर के चावल से, एकदम नए चावल से तहरी बनाने वाली हूँ, क्योंकि नए चावल की तहरी या खीर बहुत ही गजब की टेस्टी लगती है, वो भी मुझे किसी दिन बनाना है। चाय पीने के बाद मैं तुरंत ही यहाँ पे मटर साफ़ करने लगी और मटर साफ़ करने के बाद सब्जियाँ काटने की तैयारी करूँगी। सोना यहाँ पे आ गई थी, बाहर खेल रही थी और बाहर की कुछ बातें लेके आई थी जो मुझे बता रही थी, और कुछ बातें मैं कुछ काम इनको भी छोटा मोटा मैं बता रही थी, क्योंकि माँ ही नहीं है, छोटे मोटे काम मेरी सोना करती रहती है। कुछ भी मैं बैठे बैठे थोड़ा एक जगह पे बैठ गो ना, जैसे मम्मी लोगों की आदत है, बेटा ये दे दो, वो दे दो, ये दे दो, वो ये कर दो, तो बस वैसे ही मैं सोना से छोटी छोटी चीज़ें मांग रही थी <laughs> और कर रही थी। कभी कभी ना गुस्सा हो जाती है मुझ पर, मम्मी मैं आपके पास बैठती हूँ तो आप मुझे कोई ना कोई काम बताती रहती हो, ये दे दो वो दे दो, मैं नहीं करूँगी। फिर मैं फिर से बोलती हूँ दे दो बेटा, थोड़ा दे दो, काम करते हैं ना, मम्मी का क्या मानते हैं। तो फिर ऐसे करके थोड़ा बहलाती हूँ उसको, फुसलाती हूँ, फिर उसके बाद वो मेरा काम सुनती है। यहाँ पे सब्जियाँ मैं काट लूँगी, बस बनेगी मटर, आलू, टमाटर। टमाटर भी खेत का ही है, चाची के खेत से आया हुआ है, मटर भी हमारे खेत का है और आलू तो मार्केट से आया है। तो आलू को मैं आ, सोच रही थी कि बॉयल कर लेती हूँ, और आलू बॉयल करते करते ही ना मेरे दिमाग में।
तो यहाँ पे दोस्तों सुबह हलवा तो नहीं बना पाई हूँ, लेकिन इस टाइम जो है फिर से मेरा मन मैंने बना लिया है कि मैं आज मटर का जो है वो आलू मटर का पराठा बनाने वाली हूँ। मटर भी सब्ज़ी के लिए थी, लेकिन मैंने उसको बॉईल किया, मटर को भी बॉईल कर लिया है आलू के साथ, इसलिए कुकर में डाल दिया था। मैं पता है दोस्तों क्या करने वाली थी, आ, आलू को बॉईल करने वाली थी सब्ज़ी बनाने के लिए, क्योंकि इस बार ना आलू मटर को सब्ज़ी बॉईल करके मैंने इस सीज़न में एक बार भी नहीं बनाया। हर बार बस ऐसे जल्दी जल्दी में होता है कि आलू काटो, जल्दी से सब्ज़ी में तड़का लगा दो, बन जाए। दो से तीन सीटी आने के बाद आलू भी अच्छे से जो है हो गया था दोस्तों। और कुकर को मैं नीचे उतार के गैस से फिर आ गई थी बाहर का देखने के लिए, क्योंकि बाहर के भी अभी भी बहुत सारे काम हैं जिनको मुझे नहाने से पहले करना है। ये सारे काम नहाने से पहले हो जाते हैं तो फिर थोड़ा अच्छा लगता है। नहाने के बाद ये सारे काम गोबर का करना, कंडे वगैरह बनाना, फिर कहीं ना कहीं साड़ी में लग जाता है। जैसे घूंघट करो तो फिर कोई आ गया घूंघट करो, फिर पल्ला खींचे पीछे करो, और साड़ी वगैरह अच्छे से समेट के बैठो कितना भी, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं लग ही जाता है। तो इसीलिए मैं आलू को बॉईल करके यहाँ पे चली आई थी। और अभी ना करीब नौ, साढ़े नौ बजे का टाइम हो रहा होगा ऐसा करके, तो यहाँ पे भी मुझे काफ़ी टाइम लग जाने वाले हैं। आज मैंने बहुत मतलब सब कुछ ताम झाम कर लिया है काफ़ी कुछ। यहाँ पे भी मुझे ढेर सारे काम करने हैं क्योंकि गोबर भी कई दिन के इकट्ठे हो गए हैं और अचानक से मूड बना लिया है आ, जो है मटर और आलू का पराठा बनाने का। तो पराठे वगैरह बनाने में भी टाइम लगते हैं। <laughs> तो काम तो मैंने आज फैला लिए है खुद के लिए, जन इतना सारा जंजाल कर लिया है, लेकिन देखते हैं कि बने तो बनेगा तो करना तो है ही जो सोच लिया है, लेकिन टाइम लग जाएगा। अब यहाँ पे मुझे टाइम लगने वाला है क्योंकि यहाँ का जो काम है ना वो मैं बड़े आराम से करती हूँ दोस्तों, क्योंकि ये बैठे बैठे इस काम को करना है और बैठे रहने से मेरी कमर में बहुत ज़्यादा दर्द होता है और यहाँ वहाँ सरकने में भी, जैसे कंडे पाथने में यहाँ पे सरको वहाँ पे सरको ऐसे करो, तो इस तरह में और ही ज़्यादा मेरे कमर में पेन होता है। बल्कि जो चलने फिरने वाले काम होते हैं ना, चलती रहती हूँ चलती रहती हूँ, तो वहाँ पे मुझे इतनी दिक्कत नहीं होती है मेरे कमर से। झाड़ू लगाने में और कंडे वगैरह बनाने में मुझे थोड़ी सी ज़्यादा दिक्कत होती है, तो इसलिए मुझे यहाँ पे टाइम भी ज़्यादा लग जाता है। पहले जो पहले के गोबर पड़े हुए हैं, ठंड ज़्यादा थी, धूप वगैरह नहीं निकल रही थी, तब के गोबर यहाँ पे फैले पड़े थे, तो उसको और जो अभी के गोबर हैं मिला के सान करके तो उनके कंडे बना लूँगी। और ये जो गोबर इकट्ठे हो गए इतने सारे, इनको मुझे ख़त्म करने हैं और एक दिन में नहीं ख़त्म हो पाएगा दोस्तों। एक दिन में मैं चार से पाँच तसले ही गोबर पाथ पाती हूँ, वो भी बहुत बहुत परेशानी में। जब तक मैं ख़त्म होता है इतना गोबर ना, तब तक में मेरा हाल पूछे नहीं क्या हो जाता है। मतलब मैं ऐसा लगता है कि मैं कितने जल्दी इस काम को छोड़ के भागूँ, खड़ी हो जाऊँ, चलने लगूँ, ऐसा हो जाता है मेरे साथ। तो लेकिन फिर भी इतने इकट्ठे हो गए हैं तो इनको तो ख़त्म करना ही पड़ेगा, नहीं तो फिर ऐसे रोज़ का गोबर इकट्ठा होता जाएगा और पहले का जो है वो पड़ा रह जाएगा। तो इसीलिए मुझे यहाँ पे इनको ठीक करना है। और ये वाले कंडे ही मैं अक्सर बनाती हूँ दोस्तों। और करीब यहाँ पे मुझे एक डेढ़ घंटे लग गए थे और अभी टाइम हो रहा होगा कुछ नहीं तो ग्यारह या फिर साढ़े दस का टाइम हो रहा होगा। और कंडे बनाते बनाते ना हाथ में काफ़ी सारे गोबर जो है सूख जाते हैं, क्योंकि हवा चलते रहते हैं, धूप में सूख जाते हैं। इनमें मैंने पानी डाल दिया। अभी एक बाल्टी पानी मुझे इस गोबर में ले आके और डालना है ताकि जो सूख गया है गोबर ना वो नरम हो जाए। और अंदर आई एक बाल्टी में पानी भी लेके आई हूँ साथ ही साथ ताज़ा ताज़ा गरम गरम नहाने के लिए। लेकिन नहाने से पहले एक काम और रह गया था जो कल का काम था, आप लोगों ने कल देखा होगा कि ये गेहूँ मैंने धोए थे, तो इस गेहूँ को मुझे फैलाना रह गया था। और फैलाने के कल तो शाम को फैलाई नहीं थी क्योंकि सूखता नहीं।
तो दोस्तों अभी देखिए मैं नहा चुकी हूँ। नहाने के बाद वापस फिर से चल रहे हैं छत पे। ये मेरे हाथ में है लाल वाली मिर्च, अदरक और छिला हुआ लहसुन, क्योंकि मैं बनाने जा रही हूँ आलू का पराठा। और हरी वाली जो मिर्च है ना घर में वो तीखी नहीं है, तो पीस लेते हैं फटाफट से, फिर आप लोगों से मिलते हैं क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा हो गया है।
तो आज का जो दिन है ना दोस्तों वो है तीन फरवरी और दिन था शुक्रवार। तो बाल भी मुझे धोने थे क्योंकि बाल भी गंदे पड़े थे और काफ़ी जब बाल गंदे होते हैं तो सर में दर्द शुरू हो जाता है, तो इसलिए बाल भी मैंने धो लिए नहाने के बाद। और यहाँ पे मैं वही लहसुन और लाल वाली मिर्च मैंने ली थी क्योंकि हरी मिर्च जो भी मेरे यहाँ थी दोस्तों वो तीखी नहीं थी, तो कई दिनों से कुछ तीखा बना नहीं, तो आज का matar ka paratha जो है वो मैं तीखा बना रही थी। और उसी में मैंने अदरक लिया था, नमक नहीं ली थी, नमक ऐसे ऊपर से डाल दूँगी। तो बस वही सारी तैयारियाँ अभी चलने लग गई हैं। धनिया वगैरह खेत से लेके आई थी कल ही, और आलू में अभी तड़का लगाना है, तड़का तो लगा ही नहीं आलू मटर में। और इसी आलू में से ना मैं थोड़ा सा आलू, दो चार आलू निकाल लूँगी सब्ज़ी के लिए। दो तीन आलू का भी सब्ज़ी बना लूँगी ना दोस्तों तो शाम तक वो भी नहीं ख़त्म होने वाला है, मतलब ऐसा हमारे यहाँ खाना ख़त्म होता है। तो उसको भी मैंने, उसके लिए भी मैं यहाँ पे आलू निकाल के एक साइड रख दी हूँ। और बाकी का जो आलू है और मटर इसको मैं तड़के में तड़का डाल दी हूँ। और जो हल्दी मैंने कल ली थी ना दोस्तों वही वाली हल्दी आज मैंने डाली है, तो मुझे पता नहीं क्यों ठीक नहीं लग रही थी ये हल्दी, जैसे फीका फीका सा लग रहा है, दिख रहा है ना आप सबको भी, हल्दी चटक या फिर देखने में नहीं अच्छी लग रही है। तो इस कढ़ाई को पहले मैं धो लूँगी। आ, आ, वैसे पहले तो मैंने इस आलू को ही कद्दूकस कर लेना है, अच्छे से मसल लेना है।
वो बॉयल करने के बाद रख के चली गई थी। वैसे जब भी आप आलू बॉयल करो ना, उसी टाइम तुरंत ही उसको अच्छे से इसी तरह से मसल लीजिए। बाद में ठंडा होने के बाद कितना भी कोशिश करो हाथ में पेन होने लगता है और गुलटियाँ भी कहीं ना कहीं रह ही जाती है। तो जो मैं लहसुन वगैरह पीस के लाई थी उसको मैंने डाल दिया, धनिया डाल दिया और उसके बाद नमक डाल के मैंने फीलिंग तैयार कर ली है पराठे बनाने के लिए। और साथ ही साथ यहाँ पे बर्तन जो जूठे हो गए थे उनको मैं धो रही हूँ। इसी थाली में आलू को मैंने मींजा और कढ़ाई में सब्जी बनानी है थोड़ी सी बिल्कुल, तो उसको भी धो लेंगे। और बाल से अभी तक मैंने कपड़े नहीं हटाए हैं, काम फटाफट फटाफट चालू है और कपड़े हटाने का टाइम ही नहीं मिल पा रहा है। और टाइम तो अभी इतना हो गया ना दोस्तों, पूछिए मत। मेरी बेटी ने शिकायत करना भी शुरू कर दिया है कि मम्मी आप इतना लेट खाना बनाते हो, पहले बना के फिर ये सारे काम किया करो। तो मुझे मतलब कि अब मुझे ऐसा लग रहा है कि कितना जल्दी मैं खाना बनाऊं और मेरी बेटी को मैं दूँ खाने के लिए। होता है ना कि अगर बच्चा खा ले तो माँ का भी पेट भर जाता है, अगर बच्चा भूखा रहे तो खुद का, मुझे वैसे तो भूख मुझे भी लगी है, लेकिन अब हम बच्चे नहीं हैं कि किसी से कह सकते हैं या फिर हमें देने वाला कोई है नहीं कि हम किसी से बोले कि जल्दी करो हमें भी खाना है। अब सोना ने ऐसा बोला, मम्मी आप ये सारे काम बाद में किया करो, पहले खाना बनाया करो। तो मुझे बहुत घबराहट हुई और मैं जल्दी से बस जल्दी जल्दी बना के एक रोटी मैं गाय के लिए निकालूंगी और बस सोना को तुरंत दूंगी। इसलिए मैंने दोनों गैस ऑन कर लिए हैं जल्दी से। सब्जी में तड़का लगा के उस वाले गैस पे रख दिया है और इधर मैं पराठे बनाना शुरू कर रही हूँ। और मटर के पराठे आज मैंने इस टाइम इस सीज़न में पहली बार बनाया। थोड़ा सा तजुर्बा पुराना हो चुका था दोस्तों, भूल चुकी थी। जैसे किसी चीज़ को काफ़ी टाइम बाद बनाओ ना तो ध्यान से निकल जाता है। तो इसका जो फीलिंग है ना थोड़ा सा गीला रहता है, तो आटा तो ढीला है लेकिन बेलने को हमें नहीं दबाना चाहिए था। बेलन को थोड़ा सा हल्के दबाना है और फीलिंग को कम भरनी है और पराठे को थोड़ा सा मोटा ही रखना है, जिससे कि निकले नहीं बाहर, क्योंकि ये मटर होता है इसके अंदर तो थोड़ा सा इसमें मॉइस्चर ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से बाहर निकलता है। जैसे आलू का पराठा उसमें कितना भी भर दो और कितने सुकून से बेलो कुछ भी नहीं होता है, लेकिन इसमें मुझे थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी, लेकिन कोई बात नहीं है, खुद को ही खाना है और किसी को देना नहीं, घर में मेहमान आए हैं और ना ही कुछ, बस खुद के लिए बना रहे हैं। मेहमानों को तो देने में भी शर्म लगेगी अगर इस तरह के पराठे <laughs> बन गए तो। अगर किसी ने बोला मुझे मटर के पराठे खाने और कभी ना कभी बनाओ तो फिर गड़बड़ तो हो ही जाती है, तो खुद के लिए है। और इस बार मैंने पह, इस सीज़न में पहली बार ही बनाया है दोस्तों, क्योंकि जितना आलू का पराठा पसंद करते हैं ना, सोना को ये भी शिकायत थी कि मम्मी आप मटर का क्यों बना रहे हो, अच्छा नहीं लगता है। मैंने कहा खाया है तुमने इस टाइम? बोला नहीं। तो मैंने कहा फिर कैसे बोली कि अच्छा नहीं लगता है।
और बस आलू का पराठा और सब्ज़ी हमारी बनके तैयार हो चुकी है। हम करेंगे भोजन और आप लोग भी आइए हमारे साथ साथ मटर का, आलू मटर की सब्ज़ी और मटर के पराठे खाइए और कैसी बनी है ये भी बताइए आप लोग टेस्ट करके। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो का एंड करते हैं। मिलेंगे आप सभी को अपने कल के नए वीडियो में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खूब सारा सब्सक्राइब कीजिए चैनल को।